Let's start our session. Today's session is again very interesting and more important for your preliminary examination because इसमें हम कुछ topic cover करने वाले जो आपके normally कभी कहीं भी cover नहीं होते हैं और आप लोग भी उसे interest से पढ़ते नहीं हूँ उसका reason है कि हमें वो topic important नहीं लगते लेकिन हमने previous years के अगर आप question papers देखोगे तो 2018 या 19 में Dennis Owen पे question था that the question on Dennis Owen was for on based on the evolution so वो आज हम discuss करेंगे so let's try QPSC CSC with India's largest learning platform Unacademy everybody knows this is about me guys you know me on Unacademy you will get daily live classes yes every day at 8 a.m. I am conducting the daily live classes which you are experiencing and enjoying 8 a.m. every day structured courses are also available on Unacademy particularly these are available on the plus or the iconic platform okay guys you should you should take benefit of this iconic platform it is one of the most beautiful thing that will ever happen with the candidates of UPSC or UPSC aspirants clear then this live test and live quiz is also happening on Unacademy you call yeah for most probably Saturday Saturday home tomorrow quiz conduct करने वाले and unlimited access okay these are the India's top educators who will help you to crack UPSC CSC examination these are the different subjects and this code is very important make this code viral this code of success this code of success this code of success this code of success but it is beyond monetary majors okay ओकी सो लेट स्टार्ट आवर टुडेस टॉपिक तो आज हम डिक्सकस करने वाले टाइनी बग स्लेयर बहुत छोटा सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है उनली फॉर प्रेलिबिनेरी एक्सामिनेशन मैं पहले यहां बता दू इस इंपॉर्टेंट फॉर प्रेलिबिन हमारे हेस में तो है लेकिन आपके आपके जो चाल्ड्वुट में है आपके चाइल्ड्वूड में सभी ने ही तो बढ़ाेए आपने सभी नय ही तो बढ़ाेए ओके गाइज जस्ट गिव मी अमिड़ा गाइज डॉन्ट डिसकस अबॉट दी मॉनिक सेशन लेट्स दू वाट इस हापनिंग इन दिस सेशन ओके आपने सभी ने डाइनोसर की कितनी सारी मुवीज देखे वो जुरेसिक की पूरी की पूरी सीरीज ही आती है ना जुरेसिक प टेरोसौर दे लिजए डिफरेंश इन दोनों में डिफरेंश है तो क्या डिफरेंस है इन दोनों में कोई बता सकता है अगर आप बहुत ज openness तो से तो बता विदि मोई आप बताइये ना में क्या डिफरेंश है डाइनोस ओड उर पिल सब्सावि यहां याद रखिये आपको प्रिलिंप्स के लिए आध रहा है ती रो सोर्स इस आर डाइनोसर्स बट देड आठ फ्लाइब दे कन फ्लाइंच यहां पर यहां पर इन्होंने टव्हूज यूज़ किये extinct these are extinct and they are flying and they are reptiles so these are extinct flying reptiles उन्हें हम क्या कहते है तीरो सोर्स याद रहेगा प्रेलिम्स के लिए नो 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 रमांदीब तीरो सोर्स को उनके सब कंप्यार मत तो तीरो सोर्स इस आर दे विंट डाइनोसोर्स ओके रमांदीब याद रहेगा प्रेलिम्स के लिए चले आगे अब हम आगे चलते हैं गाईज मैं लाप्टॉप इस हाग अगें हाविंग प्रॉब्लम आप था हैंगेंग इतना अच्छा और बीटिफुल सेशन हमारा आज का लगता है इस खराब हो जाएगा आभान स्ति एंट स्क्यक्ंड बंसना अच्छा ने किसे बाृड़ हे करकर विए चले याद पीच्छा अच्छा पैटिवे थाओ प्रेयोग फ्रॉप गाइज नो आइड अल्रेडी कनेक्टेट दे चार्जर गाइज चार्जर का इशू नहीं है यह इशू हीडिंग का है क्योंकि हो क्या रहा है मैं तीर दीट सेशंस ले रहा हूं और उसके साथ ही जो है आपका बाद में बैक्राउंड में भी मुझे अलगलग स्लाइड बना रही होती है उसके लिए भी मैं लैक्टाप यूज कर रहा हूं तो उनका कहना है सर आपका ओवर यूज हो रहा है यस आई वांटे तो बाद बाद बट मैं ऐसे एरिया में रहता हूं रहता हूं वहां पर यह सब चीज़े अगलेबल नहीं हैं यस यस, Cooling Pad is Must, I ordered one but I don't know when I will get that cooling Pad see this Keypad is not at all working लैस I am so disappointed with this technical issues this should not happen every time प्रॉब्लम किसका था हमें प्रॉब्लम था स्लाइड आगे ना जाने का तो दीखिए अभी मैंने माउस लगा दिया तो आप स्लाइड आगे भी जाएगी और पीछे भी जाएगी चलिए इस स्लाइड से आपका ये पॉइंट क्लियर हो गया सभी को एक्स्टिंट फ्लाइंग रेप्टाइल्स को क्या कहते है तीरोसोर्स अब हम जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे देखिए अभी जो हमें डाइनसोर का एक एंसिस्टर मिला है we found one ancestor of the dinosaur? उस ancestor का नाम है, उस ancestor का नाम है, उसका नाम है, कॉंगोंगोंफ़ान केली, इस तीर नाम है, तौंगोंफ़ान केली, जिसका लिटरल मेनिंग होता है, tiny bug slayer जिसका literal meaning होता है tiny bug slayer ओके clear तो ये इस slide से आपको क्या याद रखना है most important point आपको ये नाम याद रखना है for your prillings just remember this name पहला point आपने याद रखा कुंसा point याद रखा आपने पहला ये वाला टीरो सोर्स का टीरो सोर्स these are flying reptiles दूसरा जो point आपको याद रखना है वो ये just a minute हाँ दूसरा जो point आपको याद रखना है मैं यहाँ लिख रहा हूँ kongon a phone kelly okay this is इसका literal translation है Madagaskar की language में tiny bug slayer क्या नाम है इसका tiny bug slayer मतलब यह tiny है it is very small bug मतलब यह insects को slay मतलब eat करता है तो यह insect को eat करता है ओके और यह हमें मिला है Madagaskar में in 1992 after 22 years it is in news and it is very normal in paleontology paleontology में paleontology में time लग जाता है fossil मिलते ही आप अनौन्स नहीं कर सकते है we need to confirm और यह confirm हो गया है कि it is a tiny ancestor of dinosaur it is a tiny ancestor of dinosaurs हो गया clear tiny ancestor of dinosaurs तो यहाँ पर हमें दो चीजे पता चल गई है एक चीज first thing that you know is tyrosaurus and second thing that you know is the second thing that you know is kongonaphon kelly it is a tiny bug slayer यह prelims के लिए बहुत कंपल सरी यह बहुत अच्छे से याद रखना है आप तो चलो हम आगे जाते हैं और यह हमें कहां मिला है मादा गासकर में where we found this in मादा गासकर ओके अरितू चवान इसमें हम सर्फ संडे का साइंस और टेक्नोलोजी पेज कवर करते हैं प्लस Monday to Saturday भी अगर कोई साइंस टेक की नियूज आती है और Environment Ecology की नियूज आती है तो वोगी हम इसमें कवर करते हैं इसमें हम सिर्फ साइंस टेकनोलोजी और Environment ECO कवर करते हैं बाकी कोई भी करन्ट अफियर इस सेंशन में कवर नहीं होता अब हम आ जाते हैं आगे वाली स्लाइड पे आओके तो इस आपको इंट्रेस्टिंग लगे इसलिए मने यह एल निखा है स्पाइनोसार्स ब्राकियोसारस अंकिलोसारस जो डाइनोसार के फैन है उन्हें इनके बारे में ज्यादा पता होगा इंडोराप्टर, स्टेगोसारस और इसी में हमने क्या पढ़ा था इसी में हमने क्या पढ़ा था फ्लाइग रेप्टाइल टीरोसारस ओके चलिए आगे we are going to the next slide देखिए यह जो आपका फ्लाइग रेप्टाइल है ना इस इस दे फ्लाइग रेप्टाइल this is the flying reptile just check out this size of this flying reptile क्या नाम है इस flying reptile का what is the name of this flying reptile guys quickly यहाँ पर आपको नाम बताना है इस flying reptile का नाम क्या है तीरोसारस तीरोसारस correct this is तीरो सॉर flying reptile तो आपने डाइनोसार देख लिया, आपने flying reptile देख लिया, now time to see your congono fan kelly, congono fan kelly, देखिए how tiny it is, ये human being है, six feet जिसकी height है, most probably redicrotion ठीक है, और ये डाइनोसार है, और इसकी साइज देख लिया, such a tiny, टाइनी का मतलब यह नहीं कि एकदम इन्विजिबल है, no, it is tiny compared to dinosaur, अगर आप इसे dinosaur के साथ compare करोगे तो it is very tiny, okay, clear, understood, this is the size, हो गया, यह तीनों समझ में आ गए, dinosaur, tyrosaur and the kongonophon kelly, kongonophon kelly हमें कहां मिला है, kongonophon kelly, it is a tiny ancestor of dinosaur, we found this in Madagascar, and you know where Madagascar is, देखिए, यह जो Madagascar है न, it was directly attached to India, when India was part of supercontinent Gondwana, गondwana land का जब India part था न, तब यह Madagascar directly attached था India को, यह आपनी जोग्रफ में पढ़ा होगा, that's why, देखिए, हमें Madagascar यह आफ्रिका में जो trizik vertebrate के fossils मिले हैं, trizik vertebrate के fossils हमें, Madagascar में, आफ्रिका में मिले हैं, वहीं आपको Madagascar में मिले हैं, 36 गर्ड में मिले हैं, और ओडिसा में मिले हैं, इस slide से आपको बस इतना याद रखना है, गोंड बना, गोंड बना, सुपर कंटिनन्ट, यह याद रखिए हैं, दूसरा कोन सा था, गोंड बना के साथ कोन सा था, वो भी मैं आपका खरवा हूँगा यहां पे, ओके, यस, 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 यूर करेक्ट पराण ज़ी, ओके, चलिए आगे, इस slide से आपको बस इतना याद रखना है, this fossil we found in in Madagascar चलिए ये देख लिजिए आप this is the Madagascar अब यहाँ पे मैं थोड़ा जोग्रफी का mapping वाला part कराता हूँ आपका Indian Ocean है ये पूरा का पूरा देखिए Indian Ocean के West में आफ्रिका East में आपको Australia और पूरा South East Asia का boundary लगेगा और North में इंडिया है और South में आपका सीधा Antarctic Ocean आएगा तो इस आर दे इंडियन Ocean आइसलेंड सोकोत्रो एमिन का है लक्षद वीप इंडिया का माल्दी उस तो आपको पता ही है British Indian Ocean Territory is in Indian Ocean Sessions आपको पता है ये important है हमारे लिए हमारा या इंडिया का पहला जो ओवर सीज बेस होगा ना दाट विल बी इन Sessions ओके और इस इस दे मादगास्कर यहां पर कोमोरोस आइसलेंड भी मिलेंगे जस्ट अब्जर्व दी लोकेशन इनके लोकेशन आप देख लो कोमोरोस, सेशल्स, मौरेशियल्स ब्रेटिश इडिया ओशेन टेरिटेरि लेक्षट विप सोगोटरो, कोकोस आइसलेंड याद लेखे, कोकोस आइसलेंड दे बिलॉंग तो ऑस्टेलिया यह कहां लोकेशन ने देख ली जा आप कोकोस आइसलेंड ओके चलिए नेक्स्ट स्लाइड यह देखिए, सबसे पहले जो था न वो था Pangea first one was Pangea, just give me a minute guys yes, the first one was Pangea, Pangea दो group में divide हो गया that is Gondwana Land, that is Gondwana Land and Loreshia यह दो होगे Pangea के, ठीक है, Pangea के दो होगे Gondwana Land and Loreshia, उसके बाद जो है, आप देख सकते हो यहाँ पे how this Madagascar, this is the Madagascar and India, Madagascar and India यहाँ देख सकते हो आप, Madagascar and India, Madagascar India Madagascar India, इस तरह से Indian plate यहाँ आ गई, Madagascar यहाँ रह गया ठीक है, so that's it, about the Madagascar, आपको मैंने इसका Madagascar का geographical location भी बता दिया, और वो किस तरह से attached था यह भी बता दिया, चलो, अब यहाँ पे आपने क्या-क्या पढ़ा, what exactly you studied? No, not Manmar, Cocoa, Cocoa, they might be in Manmar, but Cocoa, they are in Australia, Cocoa, Iceland कहाँ पे? Australia में, ठीक है? चलिए, अब बाए, झाले है, झाले हैं, वोगगा पे? साथ लगए, प्याँ प्याट यहाँ ए से ? झाल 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 क्वेवा कुमारी we'll try that also जो जो कि चलिए नाओ इस वरकिंग फाइन तो हमने यह डिसकस कर लिया पैंजिया हो गया हमारा उसके बाद लॉरिशी एंग गोंट बना लैंड हो गया यह सब पॉइंट हो गया हमारे अब देखे पैलेंटोलोजी में what exactly we study what exactly we study in पैलेंटोलोजी इन पैलेंटोलोजी वी स्टड़ी दी लाइफ डाइफ दिखे प्रायर टु करेंट लाइफ इन पैलेंटोलोजी वी स्टड़ी द़ाइफ दाइफ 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 प्रायर टू करेंट लाइफ ठीक है next जो है यह जो टाइनी बलग स्लेयर है इसी में आपको योग नियूज मिलेगा उन्होंने मेंशन किया है the first birds such as archopteryx अब यहां पे prelims के लिए याद रखना है आपको इस लाइट से एक पॉइंट आपको prelims के लिए याद रखना है just give me a minute now guys some days are very bad पता नहीं किसका मुह देखकर आप दिन स्टार्ट करते हो तो इट हैपन्स ठीक है तो अब यहां देखिए आपको prelims के लिए याद रखना है archopteryx का archopteryx it is the first bird it is the first bird remember this for your preliminary examination ठीक है यह पहला पॉइंट हो गया दूसरा पॉइंट जो आपको यहाँ पर याद रखना है वो यह कि यह dinosaurs और modern birds इनकी between transition था तो यहाँ पर आपको मिलेंगे dinosaurs बाद में मिलेगा आपको archopteryx और उसके बाद आपको मिलेंगे modern birds okay modern birds this is it guys तो यह archopteryx के बारे में आपको याद रखना है it is the first bird it is the first bird for your prelims याद रहेगा सभी को and it is a transition species between the dinosaurs and between the modern birds अब दीके dinosaurs में भी तो एक flying था ना एक flying reptile था उसका नाम क्या है what is the name of that flying reptile dinosaur के case में yes quickly क्या नाम था उसका this saw maker will do that ठीक है तो यह हो गया आपका tiny bug slayer चलिये आगे archopteryx इस slide से याद रहेगा सभी को everybody remember archopteryx first bird and it is a transition between dinosaurs and modern bird this is archopteryx this is the beautiful creature which is extinct now this is the extinct first bird that is known to us this is the extinct first bird that is known to us clear yes yes rudraani you can say so चलिये आगे अब यहां देखिए इसी में एक और एक news थी the hindu के science tech page पे ही यह news थी inherited sensations आपने देखा है कभी कभी there are some people who do not feel pain as compared to others आपने देखा होगा जैसे for example बहुत सारे ऐसे लोग होते जिन्हें इंजेक्शन से बहुत डर्व लगता है है ना इंजेक्शन से बहुत डर्थ है हो तो कुछ लोगों को इंजेक्शन से बिल्कुल दर्थ नहीं होता और कुछ लोगों को बहुत जादा दर्थ होता है तो यह जो पेन की sensation है ना दर्थ युड़ों को लोग है थे बूपल कॉर अमेरिकशन लोग है थे पीपल इंट्र रमneyका बुना clear το यह चो नियांडर्थल है इनसे एक जीन इन्हेरीट हुआ किसे ईरो और सेंट्रल एंड साउथ अमेरिकन लोगों के लिए सेंट्रल एंड साउथ अमेरिका के लोगों में और इस जीन की वजकिसे देहाऊ लो त्रिशोल्ड आफ पेंड अब यहांपे नियांडर्थल को में किया है तो we need to we need to understand what is neanderthal what is neanderthal this is the neanderthal this is the neanderthal man remember neanderthal is a subspecies of humans यह human की subspecies है मतलब अभी जो हमारा modern human है ना जिसे हम homo sapiens sapiens कहते है यह यह यूरोप में आने से पहले this homo sapiens sapiens before they landed in Europe Europe was colonized by these neanderthals और यह neanderthal हमें कहा मिले Germany में neanderthal valley है उसमें हमें neanderthal मिले इसलिए हमने इसे नाम क्या दिया है neanderthal ठीक है क्या याद रखना है आपको यहाँ पे modern human को क्या कहते है homo sapiens sapiens और यह modern human ने यूरोप को colonize करने से पहले वहाँ पे क्या exist करता था neanderthal exist करता था he is the neanderthal जो आपको सामने देख रहा है neanderthal clear next अब देखिये यह मैं आपको explain कर दिया है it is a subspecies of archaic humans archaic humans का मतलब क्या है old human old older humans ठीक है तो जो 40,000 years ago कहां रहते थे eurasia में they used to stay in eurasia fine और जब early modern human ने ये रोप को colonize किया तब जाकर ये neanderthal क्या हुए extinct हुए तो यहां देख लिजे हम स्रिफ animals को extinct नहीं करा रहे है modern human की वजह से ये जो neanderthal है ये जो neanderthal है वो extinct हो गया ठीक है अब यहां देख लिजे human का taxonomy ये बहुत important है to understand what is primata animalia, chordata, vertebrata, mammalia, utheria, primates दिखिए primates में को ना दा है मैं बाद में explain करने वाला हूँ primates में फिर suborder है anthropoide then katerini तो ये homo nidi याद रखने है you need to remember this homo nidi then homo nidi homo sapiens homo sapiens sapiens अब यहां पे है न और एक subspecies आ सकते ये एक subspecies हो गई human की दूसरी एक subspecies है यहां पे homo neanderthal homo neanderthal यहां रखना बहुत जरूरी यहां इस बेरी इंपॉर्त no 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 rudra ni that that gene is not expressing intolerance towards pain actually that gene is giving less threshold of pain मतलब हो जीन जीन लोगों में है न जीन लोगों में यह जीन है न उन लोगों को pain feel नहीं होता जादा these people do not feel pain ठीक है यह basic आपको difference समझना है आयूशी सिन्ना I will explain I will show you the difference between these modern human and neanderthal neanderthal तो देखिए this is the first subspecies of human being and this the second subspecies of human being is homo neanderthal ठीक है चलिए अब हम आगे वादी slide पे जाते है we will go to the next slide here you go देखिए मैंने आपको पहली वाली slide में ही बोला था कि आपको यह hominoidy याद रखना है you need to remember this hominoidy ठीक है hominoidy यहां देखिए hominoidy में कोन बोन आता है this hominoidy it is a super family hominoidy is a super family no need to remember what exactly आपको मुझे सरीफ यह बताना है humans, chimpanzee, gorilla, orangutan and gibbons these are the closest relatives these are the closest relatives देखिए हम सबकी gibbon, orangutan, gorilla, chimpanzee और human सबकी super family same है hominoid सबकी super family same है मतलब यहां kingdom से लेकर तो यहां तक हम में chimpanzee और orangutan, chimpanzee, gibbon इनमें सब similarity है difference यहां से start होता है हमारी family hominoidy है तो chimpanzee की जो family है chimpanzee, gorilla और orangutan की family है no need to remember deniso one that we will discuss पहले यह तो समझ लो hyalobatady इसमें आते हैं आपके gibbons ठीक है तो यह तीन families हो गई hominoid में humans आ गए जिसमें neanderthal और sapiens दोनों आएंगे ठीक है उसके बाद फिर पॉंगे निडी में chimpanzee, gorilla और orangutan आ गया है hyalobatady में gibbons आपको यहां पर याद क्या रखना है human, chimpanzee, gorilla, orangutan, gibbons they belong to a same super family उस super family का नाम है hominoidy उस super family का नाम क्या है hominoidy clear, fine, चलिए आगे अब एक एक देखिए, this is chimpanzee this is how a chimpanzee looks like ठीक है, आगे आप देख सकते हो आपने वो जो rise of ape of the planets देखा ना उसमें actually chimpanzees ही थे हम उन्हें term use कर रहे थे monkeys but no they were actually chimpanzees उसमें जो species use किये ना उन्होंने that was chimpanzee rise of the ape, planet of the ape movie में ठीक है, then this is gorilla, देख लीजे difference chimpanzee और gorilla में gorilla tetrapod है, मतलों वो prefer करते है चार limbs यूज करना और चिंपांजी है वो prefer करता है दो limbs वो भी चार limbs पे चलता है लेकिन preferably वो दो limbs यूज करता है इनको knuckles भी यूज करते ठीक है चलिए तो chimpanzee हो गया gorilla हो गया इसके बाद this is orangutan आप मुझे बता सकते है mountain gorilla आपको कहां मिलता है where you will find mountain gorillas where we can find mountain gorillas yes quickly guys कहां मिलता है mountain gorilla quickly guys हमें यह mountain gorilla मिलता है आफ्रिका में we find this in Africa oh yeah what do you want Apes Apes का मीनिंग है जो monkey family उसे उने Apes कहते है उन सब को मिलकर हम Apes कहते है ठीक है clear yes style तो हमें mountain gorilla मिलता है only in आफ्रिका उसमें भी हमने 3 countries देखे थे Uganda उसके बाद हमने देखा था Rwanda और तीसरी country कौन से थी what was the third country guys what was the third country Democratic Republic of Congo यहां पर आपको mountain gorillas मिलते तो chimpanzee gorilla Himalayan region में gorillas नहीं है लवडीश gorillas नहीं है हिमालया हमें ठीक है उसके बाद orangutans बता यह orangutans कहां मिलते आपको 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 Rise of the planet of ape में यह भी दिखेंगे यह गोरिला की भी मिलेगी एक उसमें एक थी ना red color का और मतलब she acts like a oldest lady of the family उस movie में थी that is orangutans और आप आप नुझे बताओगे where exactly we can find orangutans yes you will find these orangutans in south east asia these orangutans can be found only only in south east asia यह हमने जो biodiversity hotspot पड़े थी उसमें हमने क्या कहा था Sunda land is the only biodiversity hotspot Sunda land is the only biodiversity hotspot where we can find orangutans orangutans are available only in Sunda land biodiversity hotspot that is south east asia very good हो गया revision तो chimpanzee gorilla orangutans okay उसके बाद this is gibbons these are the gibbons they are much closer to monkeys these gibbons they are much closer to monkeys right याद रखिये monkeys हमारे closest वो primate में आते है और हम सब एक ही super family में कौन-कौन gibbons उसी super family में orangutans उसी super family में gorilla उसी super family में चिंपांजी भी उसी super family में जिसमें humans है लेकिन monkeys इस सुपर फैमिली में नहीं है monkeys यहां तक monkeys में और हमें यहां तक similarity है प्राइमेट्स तक मंकी भी प्राइमेट है humans भी प्राइमेट्स है ठीक है चलिए अब किसी ने पूछा था कि इन दोनों में कुछ तो difference होगा किसमें आपके निएंडर्थल और humans में तो आप देखें मैं आपको यहां पर शो कर रहा हूं निएंडर्थल और modern human इन दोनों में क्या difference थे लिए लेट्स चेक इडाओ थू इमेंच प्रियंका सबकाल राइट नव रिए नॉझा वो शारे अंडेंजर्ड सारे के सारे प्रामेट अंडेंजर्ड है आई आई यूच्छ इडिकली अंडेंजर्ड होगे कुछ शायद नहीं होगे इसे इंडेंजर्ड लेकिन मोस्त अ देटर्च नियांडर्थल और मॉर्डन हुमन यहां आप देख सकते हो इसका क्राणियम का शेप और हमारे क्राणियम का शेप इसकी ब्रो रीज देख लीजी है हमारी bro reach देख लीजिए इसका nose देख लीजिए हमारा nose देख लीजिए उसके बाद इसका nose larger है then broader rib cage इसका rib cage broad है ये जो है ना नियांडर्थल आपको आप अगर Sweden वाले पार्ट में जाओगे न या फिर उद्धे हम क्या कहते हैं Nordic countries में नौर्डिक कंट्रीज में आपको ये नियंडर्थल के कारेक्टरस्टिक वाले मिलेंगे जैसे वाइकिंग्स थे ना ट्राइबल्स ये रोप में आपने पढ़ा होगा नो राहूल में आपको ये ये या फिर कहां हम कह सकते हैं मिंदी ये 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 इसका जो रिपकेज ब्रॉड है हमारा रिपकेज ब्रॉड नहीं है इसका जो फोर आम है शॉर्ट है हमारा फोर आम लॉंग है इसकी हिप्स ब्रॉड है हमारी हिप्स ब्रॉड नहीं है ये इसके बाद इसका जो लोवर लेक का बोन है वो शॉर्ट है तो आप देखिए फोर आम भी शॉर्ट है इसका लोवर लेक भी शॉर्ट है हमारा लोवर for the sake of fun लेकिन वो पॉसिबल नहीं है नहीं होता अभी पाकिस्तान जैसे बेवकूफ कंट्रीज होती है जो साथी अरेबियक है इन लोगों को अलाओ करती है otherwise ऐसा अलाओड नहीं है okay guys so आज के लिए इतना ही thank god की हमारा जो यह सेशन है यह अच्छे से चल गया I was really afraid with the problems of the laptop but now it is working I don't know why it is happening okay if there is anybody who is expert of computer please contact me on whatsapp anybody in the class who is expert of computers please contact me on whatsapp if you don't have my whatsapp number this is my whatsapp number please message me on whatsapp okay I mean I need your help guys okay then this is my telegram channel subscribe to my telegram channel follow me on unacademy आपको ये सारी notes यहीं पर मिल जाएगी not really Samita ठीक है then मेरे जो sessions है na everybody every new student please listen to this कियर भूली मैं हर रोज unacademy पे सुबह 8 बचे session लेता हूं free में unacademy learning app पे free session होता है मेरा ठीक है दूसरा मेरा session होता है 11-15 AM का इसमें में current affairs कराता हूं YouTube पे this is on YouTube इसमें में current affairs कराता हूं science technology और environment and ecology के और मेरा third session होता है 1-30 PM का ये session उनके लिए those who are appearing for 2020 prelims स्रिफ उनके लिए ये session है ठीक है प्लीज contact me every new student please message me on WhatsApp I am waiting for your message so ये भी session YouTube पे होता है 1-30 वाला session मेरा Sunday to Thursday होता है तो आज last होगा ठीक है 1-30 वाला session और जो ये 11-15 वाला session है it is from Sunday to Friday ठीक है yes Indraji there are some issues I am facing Chaluk thank you very much for the day see you by 1-30 PM today